हाय गाइस, ये Devang Maheshwari this side. Affle India limited एक मोबाइल एडवर्टाइजिंग कंपनी है, बेसिकली एक कंज्यूमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म जो कि हेल्प करता है अलग-अलग एडवर्टाइजर्स को रिलेवेंट कस्टमर्स तक एड पहुंचाने में। 16,000 करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप है और अगर हम स्टॉक की बात करें तो स्टॉक जो है वो अपने ऑल टाइम हाई से अराउंड 15-16% तक ही दूर है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि क्या ये affle india खरीदने का सही टाइम है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Fundamental पार्ट, affle india में क्या फंडामेंटली ग्रोथ पर्सपेक्टिव से हो रहा है, किस तरीके से मार्जिन फ्लो हो रही है और किस तरीके से इसका वैल्यूएशन फ्लो हो रहा है। सेकेंड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे एफल के ओवरऑल ट्रेंड की, technical analysis यूज करेंगे और पता लगाएंगे कि कौन सा ऐसा करेक्ट पॉइंट हो सकता है जहां से स्टॉक अच्छा रिटर्न दे सकता है। चलिए शुरू करते हैं पूरा एनालिसिस। affle india लिमिटेड अगर करंट मार्केट प्राइस देखें तो 1232 का है, मार्केट कैप 16,437 करोड़ है। कंपनी की अगर हम डेट इक्विटी लेवल्स की बात करें तो 0.13 है। देखिए, जब भी आप फंडामेंटली किसी स्टॉक को देख रहे हो तो आपको कुछ पर्टिकुलर चीजें देखनी होती है। सबसे पहले तो कंपनी ओवरऑल डेट फ्री है या नहीं, कंपनी के रिटर्न रेशियोज कैसे है, सेकंड कंपनी में ग्रोथ कैसा हो रहा है। ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी स्टॉक को अगर आपको एनालिसिस करना है, क्योंकि डेट इक्विटी आपको फाउंडेशन बताता है कंपनी का, रिटर्न रेशियोज ये बताते हैं कि क्या जो प्रॉफिट जनरेट हो रहा है उससे कैपिटल में कंट्रीब्यूशन हो रहा है या नहीं, और ग्रोथ जो कि एंड आउटपुट है किसी भी बिजनेस चालू करने का। तो डेट इक्विटी देखिए 0.13 है, रीजनेबल है, बहुत कम है, काफी अच्छी बात है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो 27.9%, 27.8% काफी अच्छे लगते हैं। बात करें अगर हम ग्रोथ की तो रिसेंटली में अगर हम देखें जून 2022 के रिजल्ट्स, तो स्टॉक ने अच्छा ग्रो करा है। हम अगर देखें सेल्स तो सेल्स 128% तक का ग्रोथ हुआ है। 152 करोड़ की ये जो सेल थी ये 347 करोड़ की सेल्स हो गई है। तो सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखता है, <clears throat> कंपनी अच्छा ही ओवरऑल ग्रो कर रही है। फिर स्टॉक जो है वो कितना करेक्ट क्यों हुआ, स्टॉक आगे क्यों नहीं ग्रो कर रहा इतनी अच्छी सेल्स ग्रो होने के बाद भी? क्योंकि ग्रोथ सिर्फ सेल्स की नहीं चाहिए, ध्यान से सुनिए, ग्रोथ साथ में प्रॉफिट की भी चाहिए होती है। अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे प्रॉफिट में उतनी तेजी से ग्रोथ नहीं हुआ। अगर हम जून देखें तो 36 करोड़ का प्रॉफिट था, ये 55 करोड़ हुआ है। सिंपल सा रीजन है, मार्जिन ट्रेंड्स को समझिए। अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो ये मार्जिन जो 29% तक पहुंच गया था दिसंबर 2019 में, ये एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में है। मार्च 2020 में देखें 25%, 25%, 26, 24, यहाँ से कंटिन्यूअस डाउनफॉल देखने को मिला। 24%, 23%, 19%, 20% दिसंबर 2021, 18% मार्च 2022 और अभी फिर से एक इंक्रीमेंट दिखा है 2% का। तो ये मार्जिन में जो ओवरऑल अंडरकट हुआ है उसका इंपैक्ट हमको प्रॉफिटेबिलिटी में दिखता है कि यहाँ पे जो प्रॉफिट उतनी तेजी से ग्रो नहीं हुए हैं जितनी तेजी से हमारी सेल्स ग्रो हुई। यहाँ पे भी आप देखेंगे मार्च क्वार्टर में तो 59 करोड़ का सिर्फ 68 करोड़ ही हुआ, जबकि आपकी सेल्स अगर मार्च की देखोगे तो 123% ग्रोथ था, यानी कि सेल्स डबल हो गई। बट अगर हम प्रॉफिट देखें मार्च का तो वो 10, 15, 18% तक का ही ओवरऑल ग्रो करा है। तो यहाँ पे एक स्लो डाउन है जो हमें प्रॉफिट में देखने को मिला ऑपरेटिंग मार्जिन के कारण। इसीलिए भी साथ में अगर हम एक और चीज की बात करें तो कंपनी का वैल्यूएशन, अगर हम स्टॉक का पीई मल्टीपल देखें तो ये करंटली ट्रेड हो रहा है 70 के पीई मल्टीपल पे। अभी रिसेंट में इतने स्टॉक्स करेक्ट हो गए तो ये स्टॉक इतना ज्यादा करेक्ट नहीं हुआ। सिंपल ऐसा रीजन है क्योंकि ग्रोथ अभी भी अच्छी आ रही है, इसलिए स्टॉक फिर भी 70 के मल्टीपल पे है। अगर आपको दूसरे स्टॉक्स रिसेंट में देखेंगे तो काफी ओवरऑल डिक्लाइन हो गए। जैसे कि अगर हम ओवरऑल आईटी ग्रुप की बात करें तो आप देखिए 30, 39, 15, 38, तो ये सारे वैल्यूएशन कभी 80-90 के आसपास हुआ करते थे 6-7 महीने पहले, और 7 महीने में सारे के वैल्यूएशन आधे हो गए। इसमें क्योंकि ग्रोथ अभी भी है, मार्जिन में हमको 2% का इंक्रीमेंट दिखा, इसीलिए स्टॉक बहुत ज्यादा करेक्ट नहीं हुआ है, बट पैसा भी कुछ स्टॉक ने कमा के नहीं दिया है। अब बात करते हैं हम टेक्निकल व्यू पॉइंट की। ड्राइंग्स पुरानी हटा देता हूं। अगर हम देखें तो स्टॉक करेक्ट नहीं हुआ है ऑल टाइम हाई से, दैट इज फॉर श्योर। ये स्टॉक करीबन अराउंड 1500 के आसपास था, अभी सिर्फ 18-17% ही डाउन है ऑल टाइम हाई से, बट स्टॉक ने कुछ ऐसा पैसा कमा के भी नहीं दिया मार्च 2021 के बाद। अगर हम मार्च क्वार्टर पे रिजल्ट पे वापस से जाए, अब यहाँ पे आप Fundamental टेक्निकल चीजें दोनों मैच करने की कोशिश करिएगा कि किस तरीके से मार्जिन्स के साथ, ग्रोथ के साथ स्टॉक का जो प्राइस है वो मूव होता है। अगर हम मार्च 2021 में जाए तो हम मार्च 2021 में जाते हैं, इसके बाद देखें तो आप देखिए ये फुल ईयर है अभी। अभी हमने पहले बात करी थी क्वार्टरली किस तरीके से फ्लो हो रहा है, अब आप full, full year profit and loss को देखिए। यहाँ पे हमारे मार्जिन थे मार्च 2021 में 25% के, और मार्च 2022 तक आए तो 20% के ही मार्जिन बचे, 5% तक का ओवरऑल मार्जिन चला गया। और इसी के कारण यहाँ पर भी एक टाइम वाइज करेक्शन हमको देखने को मिल रहा है कि ये मार्च 2021 था। इसके बाद तब अगर प्राइस की बात करें तो 1272 के आसपास स्टॉक का प्राइस था, आज भी वहां पर है। तो करीबन एक साल से ऊपर निकल चुका है, स्टॉक ने कुछ पैसे कमा के नहीं दिए। वो बात भी सही है कि कुछ डिक्लाइन नहीं हुआ है, बट कुछ इंक्रीमेंट भी नहीं हुआ है। अब बात करते हैं कि क्या अभी कर, अभी हमें करना चाहिए। तो ये स्टॉक में बेसिकली अभी तक जो दिख रहा है वो है टाइम वाइज करेक्शन ओवरऑल चल रहा है, जहाँ पे ग्रोथ आ रही है पर स्टॉक प्राइस आगे नहीं बढ़ रहा है मार्जिन के कारण, तो वैल्यूएशन अपने आप कम होता जा रहा है। वापस से वैल्यूएशन पे आते देखते हैं कि कहाँ था ये वैल्यूएशन चार महीने पहले। सिंपल सी चीज करना है आपको, वेबसाइट पे आपने पी रेशो देखा, पांच साल मैक्सिमम कर दीजिए, अच्छा ट्रेंड दिखेगा। अभी ये मार्च में देखिए आप 149 आपको यहाँ पे दिख रहा है, 163, 164 के वैल्यूएशन मल्टीपल पे आ गया था। और अभी हम अगर डेढ़ साल आगे आए पर्टिकुलरली तो स्टॉक का वैल्यूएशन अभी हमें इसका हाफ दिखता है 70। तो इसी तरीके से वैल्यूएशन करेक्शंस होते हैं, स्टॉक साइड में जाता जा रहा है। यहाँ जो 140 के मल्टीपल पे था, 160 के मल्टीपल पे जो यहाँ पे था, वो अब 70 के मल्टीपल पे बचा है और शायद हो सकता है कुछ और टाइम निकल जाए तो ये 70 का हमको 35 में मिल जाए। तो स्टॉक में हमेशा दो तरीके के करेक्शंस होते हैं, टाइम वाइज और दूसरा जो हमने काफी सारे आईटी स्टॉक्स में देखा, जैसे कि विप्रो में देखा स्टॉक 40% तक गिर गया, हमने टीसीएस में देखा 20% तक गिर गया, तो उस तरीके से या तो स्टॉक भी फॉल हो जाते हैं या साइड में कंसोलिडेशन चले आते। तो 160-70 के वैल्यूएशन मल्टीपल पे हाईली एक्सपेंसिव था, 70 पे भी ओवरऑल बात करें अगर हम इंडस्ट्री से कंपेयर कर कर तो भी एक्सपेंसिव ही है। इसलिए ऐसा लगता है कि इसमें आगे और करेक्शन आ सकता है, हो सकता है ये ऐसी तरीके से साइडवेज जाता रहा। बात करते हैं इसमें चैनल फॉर्मेशन की। अगर आप देखें इस पर्टिकुलर स्टॉक में तो हमको एक क्लीन, बहुत ही क्लीन चैनल दिख रही है। इस पर्टिकुलर चैनल के आसपास ही स्टॉक मूव कर रहा है। तो स्टॉक यहाँ पे गया, नीचे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर हो सकता है अभी करंटली आपको 1600 तक वापस आने वाले 4-5 महीने में पहुंच जाए। तो स्टॉक जो है एक साइडवेज मोमेंटम में है, या आप देखेंगे एक ओवरऑल चैनल है जिसमें स्टॉक मूव कर रहा है। इस स्टॉक में जब एक अच्छा ब्रेकआउट मिलता है तब हमको अच्छा मोमेंटम अपसाइड की तरफ मिलेगा। तो बट अगर यहाँ पे करेक्शन आ जाता है, क्योंकि वैल्यूएशन ज्यादा है, तो अगर यहाँ पे करेक्शन आता है, stock for example roll off होता है और यहाँ से नीचे की साइड जाता है, तो स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में आ जाएगा। तो आपको अब इसमें आगे क्या होता है, दो चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो आप वैल्यूएशन का ध्यान रखिए कि वो किस तरीके से अब आगे मूव होगा, और दूसरा चैनल से किस तरीके से ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो रहा है। तो इन दो चीजों को यूज कर कर आप आगे निकाल सकते हैं कि affle india में करना क्या है। देखिए, चाहता तो मैं आपको शुरू के एक मिनट में बता देता कि क्या करना चाहिए, बट ऑब्जेक्टिव इस वीडियो का ये नहीं है कि आपको टिप्स दी जाए, आपको सेल्फ सफिशिएंट बनाने का ऑब्जेक्टिव है, इसलिए हमने इतनी डिटेल में हर चीज की बात करी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारा वेबिनार है which is on the topic how to become a successful trend follower. So webinar को ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना जरूरी है, जिसकी लिंक है डिस्क्रिप्शन में।
तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए, काफी सारी इंसाइटफुल चीजें हम उसमें डिस्कस करने वाले हैं जो आपके ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग को मल्टीप्लाई करेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता है फिर से अगले वीडियो में। Thank you for watching. CA Devang Maheshwari.